इस वीडियो का टॉपिक है maximisation using simplex method. Simplex method के ज़रिए आज हमने मैक्सिमाइजेशन को समझना है। हम किसको मैक्सिमाइजेशन करेंगे? स्टैंडर्ड मैक्सिमम प्रॉब्लम्स को। तो इसके लिए हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। मिसाल के तौर पे हमारे पास एक प्रॉफिट फंक्शन है जिसको हमने मैक्सिमाइज करना है। तो यहाँ पे मैं लिखती हूँ मैक्सिमाइज और फंक्शन है p is equal to two x plus y। ये हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन है और यहाँ पे कंडीशंस हैं x is greater than equal to zero, y is greater than equal to zero और कंस्ट्रेंट्स हमारे पास हैं x is less than equal to forty, three x plus four y is less than equal to two hundred forty और two x plus y is less than equal to one hundred. ये हमारे पास एक स्टैंडर्ड मैक्सिमम प्रॉब्लम है। इसको हमने क्या करना है? मैक्सिमाइज करना है। तो इस प्रॉब्लम में सबसे पहला स्टेप हमने क्या करना है? हमने सबसे पहले जो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव फंक्शन है इसको रीराइट करना है। किस तरह से लिखेंगे कि जो राइट हैंड साइड पे हैं वेरिएबल्स उन सबको हम लेफ्ट हैंड साइड पे ले आएंगे। तो इसको लिखेंगे minus two x minus y, left hand side पे आके साइन चेंज हो जाएंगे, plus p is equal to zero. ये हमारा प्रॉफिट फंक्शन है। उसके बाद इन कंस्ट्रेंट्स को हमने इक्वालिटी में कन्वर्ट करना है। तो जो सबसे पहला कंस्ट्रेंट है वो है x is less than equal to forty. इसको जब हम कन्वर्ट करेंगे ये बन जाएगा x plus S one equal to forty. अब ये एस वन क्या है? ये हमारे पास है स्लैक वेरिएबल। स्लैक वेरिएबल हमने इसलिए ऐड किया है क्योंकि जब हमने इनइक्वालिटी को ख़त्म किया तो यहाँ पे हम एक वेरिएबल ऐड कर देंगे प्लस एस वन। इसकी वैल्यू कुछ भी हो सकती है, कोई भी रियल नंबर हो सकता है। ये वेरिएबल तब आता है जब आप इनइक्वालिटी को इक्वालिटी में कन्वर्ट करते हैं। नेक्स्ट कंस्ट्रेंट को करें, ये बन जाएगा three x plus four y plus S two, इसको नाम दे देते हैं, is equal to two hundred forty. और लास्ट कंस्ट्रेंट है ये बन जाएगा two x plus y plus S three is equal to one hundred. इन तीनों में डिफरेंट स्लैक वेरिएबल हमने इंट्रोड्यूस कराना है। तो सबसे पहला स्टेप हमने क्या किया? प्रॉफिट फंक्शन को रीराइट किया। उसके बाद इन कंस्ट्रेंट्स को हमने इक्वेशन के फॉर्म में लिखा।
इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, हम इसको ऑगमेंटेड मैट्रिक्स के फॉर्म में लिखेंगे। ऑगमेंटेड मैट्रिक्स क्या होता है? ऐसा मैट्रिक्स होता है जिसमें इक्वेशन की लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को दोनों को ही लिखा जाता है। तो यहाँ पे हमने ब्रैकेट लगाया और सबसे ऊपर वेरिएबल के नाम लिखेंगे। वेरिएबल्स हैं x, y, p, S one, S two और एस थ्री। तो यहाँ पे इसी तरतीब से लिखेंगे एक्स, वाई, उसके बाद पहले स्लैक वेरिएबल्स को लिखना होता है S one, S two, S three और उसके बाद प्रॉफिट फंक्शन पी को लिखेंगे। अब यहाँ पे x के नीचे सारे x के कोएफिशिएंट्स लिखेंगे और वो इस तरह से लिखना है कि यहाँ से पहले कंस्ट्रेंट के अगेंस्ट जो इक्वेशन है यहाँ से लिखना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे है x का कोएफिशिएंट वन, तो इसके नीचे वन लिखेंगे। सेकंड में x का कोएफिशिएंट है थ्री, तो यहाँ पे लिखेंगे थ्री और थर्ड इक्वेशन में x का कोएफिशिएंट टू है तो यहाँ पे लिखेंगे टू और यहाँ पे प्रॉफिट फंक्शन में x का कोएफिशिएंट है माइनस टू। इसके बाद सब में से y का कोएफिशिएंट देखेंगे। यहाँ पे y का कोएफिशिएंट ज़ीरो है, दूसरे में देखें तो y का कोएफिशिएंट है फोर, तीसरे में देखें तो y का कोएफिशिएंट है वन और प्रॉफिट फंक्शन में y का कोएफिशिएंट है माइनस वन। इसके बाद S1 का कोएफिशिएंट यहाँ पे है वन और बाकी सब में किसी में भी S1 नहीं है, इसका मतलब उनमें S1 का कोएफिशिएंट ज़ीरो है। अब S2 का कोएफिशिएंट देखें तो फर्स्ट इक्वेशन में S2 नहीं है, ज़ीरो आएगा। सेकेंड इक्वेशन में S2 है, कोएफिशिएंट वन आएगा। थर्ड में भी नहीं है, फोर्थ में भी नहीं है। इसी तरह से S3 को देखें तो फर्स्ट इक्वेशन में नहीं है, सेकेंड में नहीं है और थर्ड में इसका कोएफिशिएंट वन आएगा, फोर्थ में भी नहीं है। इसके बाद हमने P का कोएफिशिएंट लिखना है, तो इन तीनों इक्वेशन में P मौजूद नहीं है, यानी कोएफिशिएंट ज़ीरो है। लास्ट वाले इक्वेशन में P का कोएफिशिएंट है वन, जो यहाँ पे लिख देंगे। इसके बाद इस मैट्रिक्स में हमने क्या करना है, ये जो राइट हैंड साइड वाली सारी वैल्यूज, सॉरी यहाँ पे अभी बंद नहीं करना था, अभी हमने राइट हैंड साइड वाली वैल्यूज नहीं लिखी, इसको रिमूव कर देते हैं और यहाँ पे हमने लिखना है राइट साइड वाली वैल्यूज। फर्स्ट में है फोर्टी, तो यहाँ पे लिखेंगे फोर्टी, यहाँ पे है two hundred forty, two hundred forty और थर्ड में है वन हंड्रेड, फोर्थ में राइट हैंड साइड है ज़ीरो।
इसके बाद हम मैट्रिक्स को क्लोज कर देते हैं इस तरह से। और अब हम क्या करेंगे, हम डॉटेड लाइन के ज़रिए राइट हैंड साइड को अलग कर देंगे इस तरह से। और इनमें से अगर हम देखें तो फर्स्ट जो थ्री लाइंस हैं, थ्री रोज हैं, वो इन तीन कंस्ट्रेंट्स को शो कर रहा है। फर्स्ट रो फर्स्ट कंस्ट्रेंट को, सेकंड रो सेकंड को और थर्ड रो थर्ड कंस्ट्रेंट को। तो इसको भी हम अलग कर देंगे इस तरह से डॉटेड लाइन के ज़रिए से। जो प्रॉफिट फंक्शन है इसको हम अलग करेंगे कंस्ट्रेंट से। ये हमारा ऑगमेंटेड मैट्रिक्स है। अब हमने इस ऑगमेंटेड मैट्रिक्स को सॉल्व करना है। यहाँ पे जो ऑगमेंटेड मैट्रिक्स का ये लास्ट वाला जो डिजिट शो हो रहा है ये, ये क्या है? ये अभी हमें शो कर रहा है प्रॉफिट को। ये है प्रॉफिट। तो अगर हम इस मैट्रिक्स के ज़रिए से देखें तो फ़िलहाल हमारा प्रॉफिट ज़ीरो है। जब ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बन जाता है तो हम बेसिक सॉल्यूशन फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ बेसिक सॉल्यूशन। बेसिक सॉल्यूशन क्या होगा वो हम मैट्रिक्स को देख के लिखें। ऑगमेंटेड मैट्रिक्स में हर कॉलम उस वेरिएबल को के अगेंस्ट वैल्यू को शो करता है। तो आपने ये याद रखना है वो कॉलम जिसमें वन और वन के ऊपर नीचे सारे ज़ीरो हों, जैसे ये वाला कॉलम है और ये वाला कॉलम है और ये और ये कॉलम है। ये कॉलम्स किस चीज़ को शो करते हैं? ये कॉलम्स की वैल्यू नॉन ज़ीरो हैं जो हम असाइन करेंगे, जबकि जिन कॉलम्स में ज़ीरो और वन के अलावा कुछ और हों उनकी वैल्यू हम ज़ीरो कंसिडर करते हैं। तो यहाँ पे जब हम x की वैल्यू लिखेंगे तो हम क्या लिखेंगे? X equal to zero. X zero क्यों होगा? क्योंकि x के नीचे की सारी एंट्रीज ज़ीरो और वन के अलावा कुछ और हैं। इसी तरह से y भी होगा zero, y is equal to zero. और एस वन, एस वन को अगर हम देखें तो इसमें वन और ज़ीरो है और वन कहाँ पे आ रहा है? फर्स्ट रो के थर्ड कॉलम में। तो वन यहाँ पे है, इसका मतलब जो फर्स्ट रो में राइट हैंड साइड वाली वैल्यू होगी वही एस वन की वैल्यू होगी। तो हम यहाँ पे लिखेंगे S one is equal to forty. इसी तरह से एस टू क्या है? एस टू में भी ज़ीरो और वन ही है और वन कहाँ आ रहा है? सेकेंड रो में। इसका मतलब सेकेंड रो के अगेंस्ट जो वैल्यू है वो एस टू की वैल्यू है, यानी S two is equal to two hundred forty है। इसी तरह से देखें तो एस थ्री की वैल्यू क्या होगी? एस थ्री की वैल्यू होगी वन हंड्रेड।
और P जो कि हमारा प्रॉफिट है उसकी वैल्यू क्या है? P में यहाँ पे वन आ रहा है तो P की वैल्यू है ज़ीरो। तो बेसिक सोल्यूशन के मुताबिक प्रॉफिट हमारा ज़ीरो है, x और y की वैल्यू भी ज़ीरो है। अब प्रॉफिट को हमने मैक्सिमाइज करना है, ज़ीरो तो मैक्सिमाइज हो नहीं सकता, इसलिए अब हम इस ऑगमेंटेड मैट्रिक्स को सॉल्व करेंगे। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहला स्टेप क्या होगा, जो इस डॉटेड लाइन के नीचे वाली रो है, इस रो में से हमने देखना है साइन को इग्नोर करके जो नेगेटिव नंबर्स है, यहाँ पे नेगेटिव नंबर है टू और माइनस वन, तो जो नेगेटिव नंबर्स में से साइन को इग्नोर करने के बाद जो सबसे बड़ा नंबर बनता है उसको हमने देखना है। अब ये माइनस टू और माइनस वन है, साइन को अगर इग्नोर करें तो ये बन जाएगा टू और ये बन जाएगा वन। तो टू और वन में से कौन सा नंबर बड़ा होगा? टू बड़ा होगा। तो इसका मतलब जो हमारे पास ये वाला कॉलम है, इस कॉलम को हम कहते हैं पिवट कॉलम। इसको क्या कहेंगे? Pivot column, P I V O T, pivot column कहलाएंगे। और अब हमने क्या करना है, पिवट नंबर ढूंढना है, यानी कि कौन से नंबर को लेके हमने सॉल्यूशन स्टार्ट करनी है वो वाला नंबर ढूंढना है। इसका तरीका क्या होगा, जो पिवट कॉलम होगा उसका और इस राइट हैंड साइड वाले कॉलम का हम रेशो लेंगे। किस तरह से? Right hand side divided by pivot. Right hand side forty है तो इस रो में पिवट कॉलम में कौन सा डिजिट आ रहा है? वन। तो फोर्टी डिवाइड बाई वन क्या आ जाता है? फोर्टी आ जाता है। इसी तरह से ये टू हंड्रेड फोर्टी है, यहाँ पे थ्री आ रहा है, तो two hundred forty divide by three क्या आता है? एटी आ जाता है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एटी। और इसी तरह ये वन हंड्रेड डिवाइड बाई टू क्या आएगा? फिफ्टी आएगा। और यहाँ तक ही करना है, हमने नीचे जो प्रॉफिट फंक्शन है उसका रेशो नहीं लेना, उसको डिवाइड नहीं करना। तो अब ये आ गया फोर्टी, एटी और फिफ्टी। इनमें से स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है? फोर्टी स्मॉलेस्ट नंबर है। तो इसलिए हमने क्या करना है, जिस रो में फोर्टी किस में फर्स्ट में आया था, तो इसका मतलब ये हमारा पिवट नंबर होगा। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, जो पिवट नंबर है उसके ऊपर नीचे बाकी जितने नंबर हैं उन सबको हमने ज़ीरो बनाना है। तो इसके लिए हमें रो ऑपरेशन करने पड़ेंगे। इस ऑगमेंटेड मैट्रिक्स पे रो ऑपरेशन हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे।